बिगद 24 गंटा मां आमरो 22 वटा परियोग साला मां 4,066 जना को आटी PCR बिदिबाट नमुन्ना परिच्छन बायको चा। येस तैं 3,065 जना को आडीती परिच्छन गरियेको चा। प्रकौरेंटेन मां रहनुभाय का बेक्ति अर्युको संख्या 65,072 रहेको चा। आइसोलेशन मां रहेका संक्रमित पेक्ति अर्युको संख्या 94,076 जना कोविड-19 बाट संक्रमन मुक्त भाई गता 24 गंटा मां दिश्चाज हुनु हुने हरु मां गोटगाउ आइसोलेशन सेंट्र बाट भोजपूर जिल्ला का एक पूरुस। इलाम जिल्ला का दुई पूरुस। जापा जिल्ला का उनांतिस पूरुस। रमोरं जिल्ला का एगार पूरुस। पाथ्थर का एक पूरुस। सुन्सरी जिल्ला का एगार पूरुस। पुरोना विशेस अस्पताल दांग बाट एक पुरुस, महल कुणा अस्पताल सुर्खित बाट साथ महिला रचा पुरुस, सुशिल कोईराला प्रखर अस्पताल बाके बाट बरदिया का चार महिला रदुई पुरुस, बाके का 2 महिलार 21 पुरुष आजको डिस्चाज हुनु हुने 18 महिलार 1-18 पुरुष गरी जम्मा 1-36 जना हुनुँचा आज समा डिस्चाज हुनु हुने जम्मा 2-42 महिलार 2-5-92 गरी जम्मा 28-34 जना हुनुँचा RT-PCR बाटस संक्रमित हुनु हुने अरुको विवरंड एस्परकार चा। नारुको विवरंड एस्परकार चा। का तीन पुरुस। डोटी का पंद्र महिलार 31 पुरुस। गुल्मी का दुई महिलार 5 पुरुस। जाजर कोट का एक पुरुस। कईलाली का दुई महिलार 6 पुरुस। कंचन पुर का तीन पुरुस। कपिल बस्तु का एक पुरुस। पर्सा का एक पुरुस। रशुआ का आठ महिलार एक पुरुस। रवताट का तीन महिलार एक तिस पुरुस। सल्यान का तेर पुरुस। सरलाई का 6 पुरुस। रस्यांग्जा का पांच पुरुस। भरतपुर अस्पताल पर्योक्षाला चितोन मा चितोन का दुई पुरुस। किर्जन रोग अनुसंदान तता तालिम केंद्र पर्योक्षाला हेटाउडा मा नुवा कोट का 6 पुरुस। मकवानपुर का दुई पुरुस। धुलिखेल अस्पताल धुलिखेल प्रयोक्साला में 12 का एक महिला र तीन पुरूस नोंचा पाटन अस्पताल ललीदपुर में पाथ्थर का एक महिला का फंडू का एक महिला र तीन पुरूस भक्तपुर का एक पुरूस नोंचा बीर अस्पताल पर्योग साला का फंडो में बजां का एक महिलार तीन पुरुस रडोटी का दुई पुरुस नोंचा तिर्वन विश्यविड्डाले सिच्छन अस्पताल महाराज गोंज में बाजुरा का 32 महिलार पचास पुरुस नोंचा पोखरा स्वाथ्यविग्यान पर्तिस्थान पोखरा मा नौल पराशी पुर्व का एक महिलार एक पुरुस प्रादेशिक जनस्वाथ्यविड्योग साला पोखरा मा वागलूं का आश्ट पुरुस श्यांग्जा का छो महिलार पंद्र पुरुस नोंचा प्रादेशिक जनस्वास्त प्रयोक साला रुपंदेही में अर्गा खाची का 1 महिला र 1 पुरुस, पालपा का 2 महिला र 24 पुरुस, पिवठान का 3 महिला र 46 पुरुस, रुपंदेही का 3 महिला र 5 पुरुस उनोंचा बेरी अस्पताल नेपाल गंज पर्योक साला मां बाके का दुई पुरूस बर्दिया का एक महिलार तीन पुरूस उनुँँचा रात्ती स्वास्त बिज्यान परतिस्तांग दांग पर्योक साला मां दांग का तीन महिलार अठाइस पुरूस कपिल बस्तु का 2 महिला र 5 पूरूस र रोलपा का 1 महिला उन्यून छा एसाई गरी सुर्खेत प्रादेशिक अस्पताल पर्योग साला मां सुर्खेत का 1 महिला र 6 पूरूस सेती प्रादेशिक अस्पताल पर्योग साला मां 22 का 1 महिला र 1 पूरूस दोटी का 25 महिला, कैलाली का 5 महिला र एक पुरुष र कंचनपुर का 2 पुरुष उनुँँचा आज को जम्मा 1 से 20 महिला र 4 से 34 पुरुष गरी 5 से 49 जना उनुँचा र आज सम्मको जम्मा 1,039 महिला र 10,940 पुरुष गरी जम्मा 12,309 संक्रमी तुनुँचा र नेपाल का 77 जिल्लामा COVID-19 का संक्रमी तरु वेटीनुँवायको छा आज आमरों अनुरोद छा विश्वव्यापी COVID-19 महमारी का संदर्वमा विविन्न ब्रहम अरू फैलावने क्रम देहिंदे आयको छा यो रोग विश्वव्यापी रूप में नया रोगो येसको रोग थाम रणियन तरंड का उपाय हरू का बारेमा धेरेवईज्यानी करू रचिकिस्च करू राद दिन अध्यन अनुसंदान गरी रहेका छन ती खोज बाट कुनेई पनी नया कुराहरू पत्ता लागने बित्तिकै स्वास्त्य तथा जन्चंख्या मंत्राले लाई जानकारी हुने खालका बिग्ज्य अरू को सम्यंत्रा आमिशंग छा तेसे अनुसार हामिले सर्वसाधर्ण लाई जानकारी गराउने र हामिले गरी रहे का प्रती कार्य का कार्य हरु मां सुधार गर्दे लगी रहे का छों। तर पनी बेला बेला मां विविन्न बेक्ती वा समुव हरु को निहित स्वार्थ का कारण विविन्न ब्रहम हरु सिर्जनागर ने गराउने रत्यसे लाई फैलाई निक करम एथा बत नहीं छा। एस किसिम का भ्रहम हरु सुन्ने बित्तिकाई मंत्रा लेलाई समय में जानकारी गराउन सम्पूर्ण सचेत नेपाली हरु लाई मंत्रा ले धन्यवाद ग्यापन गर्द छर एस किसिम का सुजाब प्रतीकार्य हरु को सदैं अपेक्षा गर्द छर। हाले मात्र बाईरस रिमूविंग काड पत्ता लागे को र यो गाटी में जुन्ड़ाय में कोबीट रोग लाग देई न वन्ने ब्रहम सिर्जना बहे को विशाय में स्वास्ते तथा जन्चंख्या मंत्रा लेको गंबीर ध्याना कर्शन बहे को छा। एस किसिम को उन्नेई पनी काड हाल सम्मपत्ता लागे को छाईना। एस किसिम को विदिरप परकिरिया नई सुरुनाभाय को ब्यहोरा समेत सबैमा अनुरोज छा। एस तो विदि भाय को भाय आज संसार वर एति धरे कठिनाई उन्दैन थी ओला। एस किसिम का विदिहरु को खाचो सबैलाई छा तर प्रभाबकारी पाईये का छाईनन। एस ता विदिहरु प्रभाबकारी पाईये मां स्वास्त्य तता जन्शंक्या मंत्राले मां दर्ता भाई प्रकिरया अनुशार ने सरकार ले आफई उपलब्द गराउने गरी अगाडी बढ़ने छा। हमेले पुजणुपर ने कुर्याके हो भने समश्या भैका बेलामा समाज मा भैका विभिनन बेक्ति अरूले आफणा लागी अफशर खोजने गर्द छन। तर हामी ले बिर्शन नहीं नहुने कुर्याकि हो बने समस्या को जोखिम लियाउंदा एई समाज मा भये का हामी कसाईलाई छोड़ दैना। वायरस रिमूविंग काड का नाम ले कसाईले काड बनाऊने वा विदेश्वाट लियाऊने तता ब्यापार गरने प्रियोजन का लागी बजार मा उपलब्द गराऊने रर समाज का परती स्थित बेक्तियरूका गला मा विबिन्न तरिकाले जुण्डेयाऊने रर पाजी गरने गरे को देखियो को मा स्वास्ते तथा जन्शंख्या मंत्रा ले जादित चिन्तिच्छा तेस किसिम का कुनेई पनी काड हरूलाई नेपाल सरकार ले शुदकिति दिये को छाईना तेस किसिम का काड मा प्रियोग वये का बनीये का रसाइन हरूले मुटू, फोक् लगायत का अंग हरूमा असर गरी स्वास्ते मा गंबिर समस्या उत्पन्न गर्द चा तेसेले स्वास्ते तता जन्शंख्या मंत्रा ले एसता ब्रह्मा परी वाईरस रिमोविंग काड को प्रियोग नगरनू नगराउनू हुना सबैमा अनुरोद गर्द चा अनुरी महामारी को यो बेला सबै एक जुट भाई जिम्मेबार नागरिक को भुमी का निर्भागर्न समेत आम नागरिक मां हार्दे अपिल गर्द चा जन्ता को भावना लाई बहका आयर बेक्तिगत स्वार्थ को लागी जनस्वास्ते माती खेलबाड गर्ने नियम विप परित भाईका एस किसिम का गती बिदी हरूलाई कानुनी दायरा माल्याई कारवाई परक्रिया अगाडी बढ़ाउन समेत स्वास्त्य तथा जन्त्संख्या मंत्राले हार्दिक अनुरोद गर्द चा और आजय उटा दुखद खबर चा एक जना ठप भेक्तिको मिर्टु भ पाली का साथ इस्थाई ठेगाना भाईको एक पचास बर्षिय पुरुष फोक्सोको कैंसर को बिरामी का कारण ले भारत मां उपचार गराउं दे आउनु भाईको रणिजलाई उपचार का क्रमा चितोन मेडिकल कलेज मा लगिये को रणिज़को दुएजा को दुएजार गते बियाना 635 बजे मिर्तु भाईको छा वहांको सब नेपाली सेना को 111 वा विवस्ताबन हुदैगरे को खबर छा एसरी मिर्तु होने अरू को संख्या 28 पूगे को छा